नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है बीमसेन और मैं दो बार फिर आपके सामने आजिरूं एक छोटा सा टेस्ट प्रोसेजर लेके तो मेरा ये सब्जेक्ट है कि जो हमारी क्यूड पलेट रहती है ड्राई के बाद में उसका फ्रीलेड कैसे चेक किया जाए तो दोस्तों सभी मैं चाहता हूं कि मेरे पास जो थोड़ी बहुत ये जानकारी है तो मैं दूसरे को साथ साजा कर सकूं जिससे दूसरे जिसको ये प्रोसेजर का नहीं पता है वह इस चैनल के जरिए इस वीडियो को देखके उस प्रोसेजर को सीख ले दोस्तों सबसे जरूरी बात यह है कि हमें पता होना चाहिए कि फ्री लैड गंटेंट होता क्या है दोस्तों जब हम लेड ऊक्साइड यूज करते हैं तो हम उसका फिलेड परसेंट के आसपास रखते हैं कोई 30 सकता को 29 रखता है अपनी एपनी जैसी रिक्वार्मेंट होती है उसके साफ से हम उसका फिलेड और डाउन हो जाता है तो पेस्ट होते होते हैं जब प्लेट के अंदर प्लेट क्यूरिंग के अंदर जाती है उसका फिरलेट बसते हैं 14 से 15 परसेंट करीब का तो हम उसकी क्यूरिंग करते हैं तो क्यूरिंग में हमारा जो में टार्गेट होता है उस फिरलेट कंटेंट को मै आदफ pursue तो हम उसको बहुत अच्छिह मां मतना और नेगेटीव प्लेट में 3 से डाउन धाइ तीन दो डाइ तीन से उपर यह जाना चाह पास लेप है और अगर नहीं भी है तो इसके लिए इतना बड़ा सेट अपनी चाहिए प॔ड़ा सा इस एटप चाहिए तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आपको इसके लिए चाहिए सबसे पहले डिश्टिल्ड वाटर वो सभी के पास होता है एसीटिक एसीड के साथ में चाहिए गामारे को अमोनियम एसीटेट इसका प्रोपर रेश्यू होता उस रेश्यू में इन तीनों या लिए को मिलाकर डिश्टिल्ड वाटर में सब्सक्राइब होता है जिस प्लेटका हमारे को तो देए बारिक पर शहान लेती है च्छान ने के बाद में कि रहता है बहुत ही छोटे एक घ्राम की आक्यूरेशिव दिखाते है उस स्केल पर पाउडर का 5 ग्राम वेट कर लेते हैं और इसको ола को असे चंटिक का जो हमने शी तो लूसन के अंदर इसको डाल देते एंग तरह स्टिर करने के बाद में इसको होटपलेट परक देते हैं जब यह अच्छी तरह वेज्टाये फोर जाने के बाद इसको निकाल गलते आные तोGS वोष करते हैं इसको जो सोलिसान होता है जो फैंक देते हैं और इसको बचितरे दिस्टिल वाटर से वाच करते हैं जब यह वोश हो जाता है तो इसको वोश करने के बाद में जो इसके अंदर का content वस्त आ है उसको watch glass के अंदर oven के अंदर रख देते हैं dry होने के लिए तो इस यह करीब 10-15 मिनिट लेता है ड्राइव होने में जब यह प्रोपर तरीके से ड्राइव हो जाता है तो इसको बाहर निकाल लेते हैं बाहर निकालने के बाद में वाच ग्लास से जो ड्राइवा मेट्रियल है उसका वेट करते हैं अब उसका वेट करने के बाद सब्सक्राइब जो हमारा वेट निकल जाता है वह हमारा कैलकुलेशन के थ्रूप फ्रीलेड कैलकुलेशन आजाती है कि यह कैलकुलेशन आप लोग बड़ी आसानी से कर सकते हैं इसमें कोई इतनी बड़ी रोकेट साइन्स नहीं है दोस्तो 97 से मैं बैटरी फिल्ड में काम कर रहा हूं तो जो जानकरी थोड़ी बहुत मेरे को है मैं चाहता हूं वह आप लोगों तक पहुचे और आप लोग उसका जरूर फायदा उठाए अगर यह जानकर यह आपको अच्छी लगी हो आपके काम की हो तो मेरे इस चैनल को ल अपनाने वाले भाईयों तक भी कोशिश करें शेयर करें तो दोस्तों मैं आज से कोशिश करूंगा बैटरी वाले सब्जेक्ट पर इस कंटेंट पर एक दो वीडियो अपते में जरूर डालूं तो आज के लिए इतना है दोस्तों नमस्कार